हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं Chef Ashok स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल। तो
तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में shahi chana gravy कैसे बनाया जाता है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और आज के बाद आप shahi chana gravy ईजिली घर पर भी बना पाएंगे, क्योंकि इजी रेसिपी बताने वाला आपको shahi chana gravy बनाने की। और आप इसको रोटी के साथ खा सकते हैं, राइस के साथ खा सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने मीडियम साइज का 200 ग्राम काबुली चना लिया है। आप किसी भी साइज का चना यूज़ कर सकते हैं, आप डॉलर चना यूज़ कर सकते हैं इस डिश को बनाने के लिए। तो सबसे पहले हमने चनों को यहाँ पे भिगो के रखना है। कम से कम आठ घंटे तक चनों को भिगोना पड़ता है, बट आपके पास के बाद टाइम नहीं होता है तो इनको जल्दी सोक करना हो ना तो इनको गर्म पानी में भिगो के छोड़ दीजिए। तीन से चार घंटे में आपके चने अच्छी तरह से फूल जाएंगे। चनों को भिगोते टाइम आपने ना ऊपर से कवर कर देना है। और ये देखिए चार घंटे तक मैंने चनों को भिगो के रखा था, हमारे चने अच्छी तरह से यहाँ पे फूल चुके हैं। तो इस तरह से आप इनको जल्दी सोक कर सकते हैं। इसके बाद हम इनको बॉयल करेंगे। तो यहाँ पे मैं प्रेशर कुकर में इनको बॉयल कर रहा हूँ, आप चाहें इनको पतीले में बॉयल ओपन में कर सकते हैं। अब आपने पानी कितना डालना है, पानी आपने इतना ही डालना है कि आपके जो चने हैं ना पानी के अंदर डूब जाएँ। ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना आपने, देखिए लेवल तक ही पानी डालना है क्योंकि चने फूल चुके हैं। और इसमें आपने दो तेज़ पत्ता ऐड कर देने हैं, साथ में दो बड़ी इलायची डाल दीजिए। और इसके साथ में आपके पास सूखा आंवला है तो सूखा आंवला डाल दीजिए। ड्राई आंवला डाइजेशन के लिए भी बढ़िया होता है और चनों में कलर भी अच्छा आता है और इससे थोड़ा खट्टा टेस्ट भी आ जाता है। साथ में आपने एक टी बैग और थोड़ा सा नमक डाल देना है, इसमें थोड़ा सा ही नमक डालना है और ऊपर से कवर कर दीजिए। और हाई फ्लेम में एक भी लाने के बाद आपने गैस की फ्लेम एकदम लो कर देनी है। बारह से पंद्रह मिनट तक आपने चनों को पकने देना है। तब तक ग्रेवी बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने ग्रेवी बनाने के लिए दो प्याज दो टमाटर लिए हैं। प्याज और टमाटर को आपने रफली काट लेना है। एक कढ़ाई में आपने थोड़ा सा ऑयल डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल। साथ में दो क्यूब बटर के डाल दीजिए। बटर नहीं, आप देसी घी का यूज़ कर सकते हैं। देखिए जैसे बटर मेल्ट हो जाए आपने इसमें रफली कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है। और अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है। प्याज को आप थोड़ी देर के लिए पका लीजिए ताकि प्याज के अंदर जो कच्चा टेस्ट हो ना वो ख़त्म हो जाए। फिर आपने थोड़ी देर के बाद इसमें थोड़े से काजू डालने हैं। छः से सात आपने काजू लेने हैं, उनको तोड़ के डाल देना है प्याज के साथ में। और प्याज के साथ में आपने काजुओं को भी शैलो फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम आपने वैसे ही मीडियम टू हाई रखनी है। और ये देखिए प्याज का मॉइस्चर यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। फिर आपने इसके बाद यहाँ पे टमाटर भी ऐड कर देने हैं। टमाटरों के साथ में आप आधा छोटा चम्मच नमक ऐड कर दीजिए। थोड़ा सा आपने इसमें हल्दी पाउडर डालना है, थोड़ा सा आपने इसमें देगी मिर्च पाउडर या कश्मीरी मिर्च पाउडर ऐड करना है। और टमाटरों को भी प्याज के साथ थोड़ी देर के लिए आपने भून लेना है। एक से डेढ़ मिनट तक आप इनको भी पका लीजिए। और ये देखिए टमाटरों को हल्का सा पकाने के बाद आपने इसमें ना पानी ऐड कर देना है ताकि टमाटर प्याज अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएं और अच्छी से इनकी स्मूथ ग्रेवी बन जाए। तो आपने इसमें थोड़ा ही पानी डालना है, लगभग एक कप पानी ऐड कीजिएगा क्योंकि प्याज और टमाटर भी अपना मॉइस्चर छोड़ेंगे। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है, ऊपर से कवर कर दीजिए। तीन से चार मिनट में आपके टमाटर और प्याज अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएंगे, अच्छे से गल भी जाएंगे। देखिए तीन से चार मिनट के बाद मैंने ऊपर से कवर हटाया है और टमाटर एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। तो ये ग्रेवी बनाने का बहुत ही ईजी तरीका है। इसके बाद आप गैस की फ्लेम बंद कीजिए, प्याज और टमाटर को ना थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। जैसे थोड़े से ठंडे हो जाएंगे आप इनको मिक्सी ग्राइंडर जार में डालिए। ज़्यादा गरम गरम नहीं पीसना है, ज़्यादा गरम पीसेंगे पेस्ट को ना तो जब आप मिक्सी ग्राइंडर जार को घुमाएंगे तो आपके ऊपर इसके छींटे पड़ सकते हैं। देखिए इस तरह से इसका स्मूथ पेस्ट बना लीजिए। उसी कढ़ाई में आपने एक छोटा चम्मच ऑयल ऐड करना है और साथ में आप दो क्यूब बटर के डाल दीजिए। ऑयल मैं तो डाल रहा हूँ ताकि बटर हमारा जले ना। मीडियम फ्लेम में बटर को आपने मेल्ट होने देना है थोड़ा सा। इसके बाद आपने एक छोटा चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है और अदरक लहसुन के पेस्ट को आपने मीडियम फ्लेम में अच्छी तरह से यहाँ पे पका लेना है। ज़्यादा गैस की फ्लेम हाई नहीं करनी है, नहीं तो पेस्ट ना जल जाता है। तो ये देखिए पेस्ट हमारा अच्छे से यहाँ पे पक चुका है, दानेदार हो चुका है। आप इसमें आधा छोटा चम्मच देगी मिर्च पाउडर डाल दीजिए। थोड़ा सा आपने इसमें हल्दी पाउडर डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा। साथ में आपने आधा छोटा चम्मच इसमें धनिया पाउडर ऐड करना है और आधा छोटा चम्मच आप इसमें जीरा पाउडर डाल दीजिए। और इन मसालों को भी आपने बटर और पेस्ट के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पे आपने गैस की फ्लेम एकदम लो रखनी है ताकि मसाले हमारे जले ना। सिर्फ मसालों को आपने मिक्स करना है। फिर आपने इसमें पीसी हुई ग्रेवी ऐड कर देनी है। और ग्रेवी पीसने के लिए आपने पानी के यूज़ नहीं करना है क्योंकि अभी हम ग्रेवी को थोड़ा और पकाएंगे। जितना अच्छे से आप ग्रेवी को पकाते हैं ना उतना ही बढ़िया टेस्ट आता है खाने में। तो ये देखिए ग्रेवी हमारे यहाँ पे उबलना शुरू हो चुकी है। इसके बाद ऊपर से कवर कर दीजिए। चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम में आप ग्रेवी को पकने दीजिए। बीच बीच में आपने पलटा चलाते रहना है। तो ये देखिए ग्रेवी ने यहाँ पे ऑयल छोड़ दिया है, मतलब अच्छी तरह से पक चुकी है। जब ग्रेवी अच्छी तरह से पक जाती है ग्रेवी का जो टेस्ट है ना बहुत ही बढ़िया हो जाता है। इसके बाद चने चेक कर लेते हैं। ये देखिए चनों को यहाँ पे मैंने पंद्रह मिनट तक बॉईल कर लिया है और स्टीम नहीं निकाली अपने आप। स्टीम आपने ऐसे ही रहने देनी है, नहीं तो चने ना हार्ड रह जाते हैं। और ये देखिए चना जो है खड़ा खड़ा भी है और अंदर तक अच्छी तरह से पक भी चुका है। तो इस तरह से आपने चनों को बॉईल करना है। इसके बाद हम इन चनों को ना ग्रेवी के अंदर ऐड कर देंगे। तो ये देखिए चने यहाँ पे मैंने ग्रेवी में ऐड कर दिए हैं। थोड़ा सा पानी मैंने इसका रिमूव कर दिया है, निकाल दिया है, क्योंकि ज़्यादा पानी ऐड करेंगे तो क्या होगा, ग्रेवी ना पतली हो जाएगी और वो टेस्ट नहीं आएगा फिर। और जो खड़े मसाले थे, बड़ी इलायची और तेज़पत्ता, वो भी मैंने इसमें से निकाल दिए हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लिया चनों को भी ग्रेवी के साथ में। फिर ऊपर से कवर कर देते हैं ताकि चनों का जो टेस्ट है ना वो ग्रेवी के अंदर आ जाए। और इनको चार से पाँच मिनट फिर से पकने दीजिए। तो ये देखिए चार से पाँच मिनट तक मैंने ग्रेवी के साथ चनों को अच्छी तरह से पका लिया है और ग्रेवी में अच्छी थिकनेस भी आ चुकी है और चने भी अच्छी तरह से ग्रेवी के साथ मिक्स हो चुके हैं। तो आपको इन चनों को बनाने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। पंद्रह मिनट आपके एक साइड में चने बॉयल होने में लगेंगे, उतनी देर में आप ग्रेवी बना के तैयार कर सकते हैं। लास्ट में आपने इसमें थोड़ी सी रोस्ट की कसूरी मेथी ऐड करनी है, ये ज़रूर डालनी है, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। थोड़ा सा आपने इसमें Garam Masala Powder ऐड करना है और साथ में हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालते हैं। और अगर आपके पास क्रीम है तो दो से तीन छोटे चम्मच आप इसमें क्रीम के ऐड कर दीजिए। कई बार घर में क्रीम नहीं होती है, मलाई होती है दूध की, तो दूध की मलाई होना अगर आपके पास, तो दूध की मलाई को अच्छी तरह से चम्मच से फेंट के आप इसमें डाल सकते हैं, सेम ही टेस्ट आएगा। अच्छे से चनों के साथ इनको मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए ये हमारा shahi chana gravy बनके तैयार हो चुका है।
तो फ्रेंड्स आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay friends, thank you.